हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज एक न्यू नोटिफिकेशन आउट किया गया है इसरो की तरफ से। ये बिल्कुल ऑफिशियली नोटिफिकेशन देखने को मिल जाता है और इनके ऑफिशियली वेबसाइट पे अभी थोड़ी देर पहले ही आउट किया गया है। और यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, एक्सपीरियंस यहाँ पे नहीं मांगा है। एंड यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मतलब मेल फीमेल दोनों टाइप की कैटेगरी वाले कैंडिडेट यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। और ऑल ब्रांच आपको देखने को मिलेगी, यहाँ पे लगभग सारी ब्रांच एलिजिबल है। एग्जैक्ट सैलरी बता देता हूँ, चौंसठ हज़ार पाँच दो सौ पचास रुपये आपका सैलरी रहेगा। इसके अलावा T A D H R A और जो अलाउंस होते हैं वो आपको अलग से मिलेंगे। एंड यहाँ पे बात की जाए कि आपका सिलेक्शन कैसे रहेगा, यहाँ पे सिलेक्शन के लिए ज़्यादा नंबर ऑफ अप्लीकेंट अप्लाई करते हैं तो सीबीटी एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएंगे और कम नंबर ऑफ अप्लीकेंट अप्लाई करते हैं तो इंटरव्यू डायरेक्टली लेंगे, जो कि हम आगे डिस्कस कर लेंगे। अलग-अलग टाइप की पोजीशन है वो भी हम आगे डिस्कस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, इससे हमारा मोटिवेशन बना रहता है। जब आप वीडियो को लाइक करते हो, मात्र हमने 900 प्लस लाइक का टारगेट रखा है। अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बता देना, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपको वही अपडेट प्रोवाइड करवाऊंगा जो आपने मुझको बता रखा है। बताना ये है कि ब्रांच कौन सी है, ट्रेड कौन सा है, पास आउट ईयर कौन सा है, फ्रेशर हो, एक्सपीरियंस होल्डर हो और आप कौन सी लोकेशन में जॉब सर्च कर रहे हैं। और यदि आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में एक लिंक प्रोवाइड करवा दी है कनेक्ट विथ मी का। सिंपली उस पर क्लिक करना है, ये टैब ओपन हो जाएगा। जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस आइकन पे क्लिक करके हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। एंड यहाँ पे मैंने आपको दे रखा है टॉप पे सेलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप उन सभी स्टूडेंट की लिस्ट को देख पाएंगे जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं। जितने भी बच्चे हमारे चैनल के थ्रू सेलेक्ट होते हैं उन सभी का रिजल्ट यहाँ पे मैं शेयर करता रहता हूँ, तो आप खुद अपनी आंखों से देख सकते हैं। बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में पूछते रहते हैं कि naukari wala चैनल के थ्रू किसका सिलेक्शन हुआ है, किसका सिलेक्शन हुआ है। आप खुद देखिए, ये लिस्ट भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दूं, दूंगा। और ऐसे 500 से ज़्यादा बच्चे हैं जो कि हमारे चैनल के थ्रू अभी रिसेंटली सिलेक्शन हुआ है। मेरी तभी तभी थोड़े दिनों से ख़राब रहती है तो मैं उनका रिजल्ट पोस्ट आउट नहीं कर पाता, लेकिन मैं जल्दी उन सभी का रिजल्ट पोस्ट आउट करूंगा। इवन उनका इंटरव्यू भी कंडक्ट करवा के आपको दिखाऊंगा। जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं उन सभी को मैं लाइव, लाइव लेके आऊँगा वीडियो के अंदर।
और उनसे हम सब बात करेंगे। जो भी आप सभी बच्चों के डाउट रहेंगे उन सभी बच्चों के डाउट क्लियर रहेंगे कि उनका सिलेक्शन कैसे हुआ और आपने क्या गलती की है और ये बच्चे कैसे सेलेक्ट हो रहे हैं, इनका रिजल्ट के अंदर नाम कैसे आ रहा है और आपका नाम क्यों नहीं आ रहा, उन सभी गलतियों को हम देखेंगे और आप उस गलती को आगे से नहीं करेंगे तब भी आपका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। और ये आप खुद देख सकते हैं। बाकी अगर आप चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है, जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट को हम डिस्कस करेंगे। वैकेंसी रहेगी यहाँ पे इसरो की तरफ से, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। और यहाँ पे जो आपका नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर है जो कि इसरो का एक पार्ट है, उसकी तरफ से वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। और ये जो आपका यहाँ पे आ, सेंटर है वो आपका हैदराबाद लोकेशन में है, तो आपको री, री, रीलोकेट होना पड़ेगा हैदराबाद के लिए। यहाँ पे आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर दे रखा है, डेट मेंशन करी गई है, इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे वैकेंसी के बारे में। तो यहाँ पे जितनी भी वैकेंसी निकाली गई है अलग अलग पदों पे है, तो आपको ध्यानपूर्वक देखना पड़ेगा। पहला दे रखा है रिसर्च साइंटिस्ट के पदों के लिए, जिसके अंदर क्वालिफिकेशन जॉब का रहेगा। अगर आपने एमएससी कर रखा है जियोलॉजी में, अप्लाइड जियोलॉजी में, या फिर आपने साथ ही साथ बीएससी कर रखा है फिजिक्स, मैथमेटिक्स एंड जियोलॉजी में, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट कोड को ध्यान रखिएगा क्योंकि पोस्ट कोड ही आपका इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब आप अप्लाई करेंगे तब आपको पोस्ट कोड ध्यान में होना चाहिए। और इसका पोस्ट कोड यहाँ पे अलग दे रखा है, इसमें एम एम टेक मांगा है, बी बी टेक किसी भी ब्रांच में कर रखा है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं रिसर्च साइंटिस्ट के पदों के लिए। उसके अलावा यहाँ पे आपका पोस्ट कोड अलग दे रखा है, एम ई एम टेक कर रखा है रिमोट सेंसिंग एंड जी I S के अंदर, साथ ही साथ बी बी टेक कर रखा है सिविल एग्रीकल्चर के अंदर, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये आपका पोस्ट कोड अलग है, इसमें एम ई एम टेक अगर आपने कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बी बी टेक आपका कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए या फिर जियो इन्फॉर्मेटिक्स के अंदर होना चाहिए या फिर इसके इक्विवेलेंट होना चाहिए। अगला पोस्ट कोड अलग है, एम ई एम टेक आपका रिमोट सेंसिंग में मांगा है, जे एस में मांगा है, बी एस सी कर रखा है एग्री एग्रीकल्चर में या फिर आपने हॉर्टिकल्चर के अंदर, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बी एस सी आपका चार साल का होना चाहिए। ये अलग वैकेंसी एम एस सी वालों के लिए है। यहाँ पे आपका जो रहेगा एम ई एम टेक अगर आपने सिविल में कर रखा है या फिर आपने वाटर रिसोर्सिंग के अंदर कर रखा है या फिर आपने हाइड्रोलॉजी में कर रखा है, इरिगेशन वाटर मैनेजमेंट में किया है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। बीटेक आपका होना चाहिए यहाँ पे सिविल में या फिर एग्रीकल्चर में। अगली यहाँ पे आपकी जो पोजीशन रहेगी प्रोजेक्ट साइंटिस्ट के पदों के लिए, यहाँ पे आपका जॉब कोड है, एम ई एम टेक कर रखा है, बी बी टेक की है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अलग अलग ब्रांच एलिजिबल है। ये आपका प्रोजेक्ट साइंटिस्ट बी के पदों के लिए है, इसमें ओनली बी बी टेक मांगा है कंप्यूटर साइंस और आपका इसके इक्विवेलेंट, जैसे आपने आईटी में कर रखा है तो भी आप एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी है प्रोजेक्ट एसोसिएट के अंदर, जिसमें एमएससी और बीएससी मांगा है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है प्रोजेक्ट एसोसिएट सेकंड के पदों के लिए, जिसमें आपका एम टेक बी टेक मांगा है, उसको देख लेना, प्लस यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा है। बाकी किसी भी पोजीशन के लिए एक्सपीरियंस नहीं मांगा, बस इसके लिए ही मांगा गया है। अगली वैकेंसी है यहाँ पे जूनियर रिसर्च फेलोशिप के लिए, फेलो के लिए, जिसमें आपका अगर आप यहाँ पे एम ई एम टेक किए हुए हैं सिविल के अंदर और बी टेक किए हुए हैं तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस यहाँ पे किसी भी पद के लिए नहीं मांगा, एम टेक किया है, बी एस सी किया है या फिर आपने एम एस सी कर रखा है, बी एस सी कर रखा है, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये भी आपका M S C B S C वालों के लिए है। M E M tech B B tech अगर आपने किसी भी ब्रांच में की है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा M S C B S C ये सब कुछ दे रखा है तो आप इसको देख लेना। लगभग सारी ब्रांच यहाँ पे एलिजिबल है। बी बी टेक अगर आपने किसी भी ब्रांच में किया और साथ ही साथ एम टेक है आपके पास तो आप बिल्कुल इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे, ये भी कुछ और वैकेंसी है, इसको भी आप देख लीजिएगा, इसके अंदर यहाँ पे मांगा गया है। बाकी यहाँ पे जो आपका पोस्टिंग रहेगा या आपका यहाँ पे जितने भी आपका एन आर एस सी के सेंटर हैं, जैसे कि हैदराबाद के अंदर है, जोधपुर, बेंगलोर, न्यू दिल्ली, नागपुर, सब जगह यहाँ पे आपका यहाँ पे जॉब लोकेशन रहेगा, तो आपको किसी भी लोकेशन में जॉब करने के लिए जाना पड़ सकता है। बाकी यहाँ पर सैलरी के बारे में बात करें तो जो आपका यहाँ पे रिसर्च साइंटिस्ट के पद हैं उसका आपका छप्पन हज़ार सौ रुपये प्लस यहाँ पे आपका अलग से T A D H R A अलग से आपको मिलेगा। उसके अलावा यहाँ पे प्रोजेक्ट इंजीनियर में छप्पन हज़ार रुपये हैं, जिसमें आपका T A D H R A अलग से मिलेगा। और प्रोजेक्ट साइंटिस्ट बी के पदों के लिए भी छप्पन हज़ार रुपये है plus H R A T A D A अलग से आपको मिलेगा। उसके अलावा प्रोजेक्ट एसोसिएट में इकतीस हज़ार रुपये plus T A D H R अलग से है। प्रोजेक्ट एसोसिएट सेकंड के अंदर भी आपका पैंतीस हज़ार रुपये T A D H R H R अलग से है। जे आर एफ का यहाँ पे सैंतीस हज़ार रुपये है प्लस यहाँ पे इंक्रीज आपका बयालीस हज़ार रुपये तक हो जाएगा। और जो आपका सीनियर रिसर्च फेलो होता है उसका आपका बयालीस हज़ार रुपये तक हो जाता है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर यहाँ पे साठ परसेंट का क्राइटेरिया फिक्स रखा है, तो ध्यानपूर्वक देख लीजिएगा। एम ई एम टेक के अंदर साठ परसेंट है, एम एस सी के अंदर पैंसठ परसेंट है, बी टेक के अंदर पैंसठ परसेंट है। तो ये आपका क्राइटेरिया फिक्स है, तो इन चीज़ों का ध्यान रखना है। एम ई एम टेक के अंदर साठ परसेंट है, बी एस सी के अंदर साठ परसेंट है। बाकी अगर आपने एम एस सी कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है तो पैंसठ परसेंट होने चाहिए। इससे अगर आपके कम परसेंट हैं तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। उसके अलावा यहाँ पे वही कैंडिडेट एलिजिबल है जो कि पास आउट हो चुके हैं। अब बहुत सारे बच्चे पूछते रहते हैं कि 2024 वाले एलिजिबल है कि नहीं है। बिल्कुल नहीं एलिजिबल है, वो उसको अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा सारी चीज़ें। तो 2024 वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई नहीं कर सकते, 2024 से पहले पास आउट हो चुके हैं अप्लाई कर सकते हैं। परसेंटेज क्राइटेरिया यहाँ पे देख लेना, 8.235% है, तो आपको इसको 8.23 लिखना पड़ेगा।
अगर आपके 8.236 परसेंट है तो आप इसको 8.24 परसेंट यहाँ पे लिख सकते हैं। तो इस, इसका लिखने का रूप यहाँ पे दे रखा है, आप इसको देख लीजिएगा। अब यहाँ पे आपका दे रखा है age criteria U R E W S O B C S C S T. इसके अंदर आपका मैक्सिमम रहेगा जे आर एफ का अट्ठाईस साल रहेगा और जो आर एस रहेगा रिसर्च जो साइंटिस्ट है उसका यहाँ पे एम एस सी बेस्ड रहेगा, एम टेक बेस्ड रहेगा अट्ठाईस और तीस साल। और जो आपका प्रोजेक्ट एसोसिएट है फर्स्ट एंड सेकेंड उसका जो आपका रहेगा पैंतीस साल, प्रोजेक्ट साइंटिस्ट है उसका पैंतीस साल फर्स्ट, और प्रोजेक्ट साइंटिस्ट भी है उसका पैंतीस साल रहेगा। तो इसको देख लेना। बाकी रिलैक्सेशन तीन साल का और पाँच साल का मिल जाता है। सिलेक्शन जो आपका रहेगा वो डिपेंड करता है कि कितने नंबर ऑफ अप्लीकेंट यहाँ पे अप्लाई करते हैं, इनके पास कितनी वैकेंसी यहाँ पे नंबर ऑफ अप्लीकेंट के फॉर्म रिसीव होते हैं। ज़्यादा कैंडिडेट अप्लाई करेंगे तो एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा हैदराबाद के अंदर, जो भी शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनको बुला लिया जाएगा। और जो शॉर्ट लिस्टेड होंगे उनको पता कैसे चलेगा, उनकी ईमेल आईडी के थ्रू उनको ईमेल किया जाएगा। तो आप अपनी ईमेल आईडी को चेकआउट करते रहिएगा अगर आप इसको अप्लाई करते हैं तो। और ये पॉइंट भी मैं कवर कर देता हूँ कि ये वैकेंसी कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसी है, एक साल का कॉन्ट्रैक्ट चलेगा, फर्दर उसका एक्सटेंड किया जाएगा। परफॉर्मेंस कैसी है, बढ़िया परफॉर्म करते हैं कि क्या करते हैं, लगभग दो ढाई साल ये कॉन्ट्रैक्ट अभी चलने वाला है। तो अगर आप कॉन्ट्रैक्ट बेस पे वैकेंसी की तलाश में हैं या फिर आपका कोई भाई बहन तलाश में है जो फ्रेशर है तो वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। क्या क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना है वो यहाँ पे बताए गए हैं। बाकी इसको अप्लाई करने का तरीका हम जानेंगे। इंडिया के नागरिक है वो इसको अप्लाई कर सकते हैं, बिल्कुल यहाँ पे एलिजिबल रहेंगे। एंड यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर मैं आपको बताऊँ तो यहाँ पे जो इसका एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुका है, लास्ट डेट आपका आठ अप्रैल 2024 रहेगा। तो आठ अप्रैल तक आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा। अप्लाई प्रोसेस को जानने के लिए वीडियो को आगे तक देखिएगा। मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका अप्लाई लिंक दे रखा है, सिंपली आपको वहाँ पे क्लिक करना है। आपके सामने कुछ ऐसा टैब ओपन होगा जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड कैसे करना है, अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई लिंक प्रोवाइड करवा रखा है, इवन नोटिफिकेशन का लिंक भी अलग से दे रखा है। तो अगर आप नोटिफिकेशन वाले लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अप्लाई लिंक पे क्लिक करना पड़ेगा। अगर डिस्क्रिप्शन को ढंग से देखेंगे, वीडियो के डिस्क्रिप्शन को, तभी आपको दिखेगा। तब जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे ये टैब ओपन हो जाएगा और यहाँ पे बोलेगा कि आपको साइन इन करना है। देखिए सबसे पहले तो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेंगे। आप अगर न्यू यूज़र है तो आपको यहाँ पे अकाउंट को क्रिएट करना पड़ेगा। अगर आप यहाँ पे N R N R S C के अंदर पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो आपको अपनी आईडी को क्रिएट करना पड़ेगा। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, देखिए यहाँ पे साइड में एक हेल्प का बटन दे रखा है, उस पर क्लिक करना है और जनरल इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दे रखा है, ये टैब ओपन होगा, इस पर क्लिक करके आपको एक पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। सिंपली आपको मोबाइल में ये पीडीएफ डाउनलोड होके आ जाएगा। ये सब कुछ आपको समझा दिया जाएगा यहाँ पे कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपको साइन अप करना पड़ेगा। ये पेपर यहाँ पे ये टैब ओपन होगा, ये सारी डिटेल आपको फिल करनी है। बाय स्क्रीनशॉट इन्होंने समझा रखा है। आप यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक करके आपको जो मेल आया होगा उस पर आप यहाँ पे डायरेक्टली एक्टिवेट कर सकते हैं। उसके बाद आपको ईमेल आईडी पासवर्ड डालना है, कैप कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं, आप इसको देख सकते हैं। फाइनली यहाँ पे आप जिस पोजीशन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस पर क्लिक करके आप इस पीडीएफ को पूरा देखेंगे तब आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। ये पीडीएफ लगभग आपका यहाँ पे 20 से 25 पेज का है। इसको देखते हुए आप इसको अप्लाई भी कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपके पास स्क्रीनशॉट होगा बस आपको देखना है और आपको अप्लाई करना है। थोड़ा मेहनत आपको खुद को करना पड़ेगा। अगर आप बोलते हैं तो मैं आप लोगों के लिए अलग से इसका अप्लाई वीडियो भी बना दूंगा। बाकी अप्लाई वीडियो बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे स्क्रीनशॉट के साथ आपको समझाया गया है। तो इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको Job की नीड है। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, आप कौन सी Job सर्च कर रहे हैं। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।